नमस्कार। तो जैसा कि कहते हैं कि भारत का दिल जो है वो दरअसल गांवों में बसता है। शहर में लोग रहते हैं लेकिन गांवों में लोग जीवन यापन करते हैं। ऐसी एक विधानसभा की ओर आज हम रुख करेंगे जो ज्यादातर ग्रामीण इलाकों में बसती है, ज्यादातर वहां पर गांव की बोलचाल है, गांव की बोली भाषा बोली जाती है। ऐसी एक विधानसभा का आज हम जिक्र करने जा रहे हैं और ऐसी विधानसभा के बारे में आज नापने तौलने, निरीक्षण करने, जनता की नब्ज टटोलने जा रहे हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं दादरी विधानसभा की। तो गौतम बुद्ध नगर की ये दादरी विधानसभा है जिसके आज हम बात करेंगे अपने खास शो मेरा गांव मेरा देश है के यू पी एडिशन में। आज बात होगी दादरी विधानसभा की। दादरी विधानसभा, तेजपाल नागर साहब यहां से विधायक हैं। दो हज़ार सत्रह में बी जे पी को बंपर वोट मिले और बंपर वोटों के बीच तेजपाल नागर साहब विजयी घोषित हुए। तेजपाल नागर साहब ने क्या दादरी की तकदीर बदली? दो हज़ार सत्रह वाला दादरी दो हज़ार बाईस में आखिर दिखता कैसा है? क्या कुछ उसमें चेंज आया? क्या कुछ डेवलपमेंट हुआ? क्या विकास जो पैदा हुआ थोड़ा बड़ा हुआ कि नहीं हुआ, या विकास वहीं का वहीं अभी तक लटका है, अटका है या झटका है? फिलहाल तस्वीरें दिखाते हैं, तस्वीरों के जरिए दादरी का डिजिटल दर्शन करेंगे हम। तो दादरी के दर्शन कराइएगा। लेकिन ये चीज बड़ी अहम हो जाती है कि जब भी हम मेरा गांव मेरा देश है की बात करते हैं तो सबसे बड़े जो तस्वीरें होती हैं उसमें रुख हम आपका सड़कों से करवाते हैं। सड़कों पर सरपट तौड़ तौड़ती हुई गाड़ियां दिखती हैं दौड़ती हुई, लेकिन आज आप देख रहे होंगे पहली बार आपको बैलगाड़ी दिख रही है। तो यही बता देती है कि दादरी विधानसभा आज भी कितना ज्यादा गांव के टच में है और गांव का टेस्ट महसूस करती है। तो ये दादरी विधानसभा है जहां की आज हम बातचीत कर रहे हैं। ये देखिए दादरी विधानसभा का एक सरकारी स्कूल आपको दिखा रहे हैं, अच्छा खासा दिख रहा है, हरियाली है। तो आज दादरी विधानसभा की बात करेंगे। दादरी विधानसभा से हमारे साथ खास दर्शक जुड़ेंगे, मेहमान जुड़ेंगे, जिनसे हम जानेंगे समझेंगे कि आखिर दादरी विधानसभा में क्या कुछ चल रहा है। फिलहाल आप देख सकते हैं स्क्रीन पर बैलगाड़ी चल रही है और सड़क भी ठीक ठाक दिख रही है। तो आखिर तेजपाल नागर साहब ने यहाँ पर विकास की गंगा बहाई या गंगा नहीं बहाई, या विकास का जो काम था, जो डेवलपमेंट होना था, उसकी जगह पर दीवार खड़ी हो गई और विकास नहीं हो सका। हालांकि पिछले दिनों हमने देखा था कि गुर्जर सम्राट मिहिर भोज को लेकर यहां पर काफी विवाद की स्थिति बनी थी, लेकिन ऐसे में अब क्या मुद्दा है जो वहां पर चरम पर है, किस मुद्दे को लेकर लोग वोट करने जा रहे हैं, किस मुद्दे को लेकर दादरी विधानसभा में वोटिंग होने जा रही है, किस मुद्दे को लेकर दादरी की जनता तेजपाल नागर साहब को आंकने जा रही है। साथ ही साथ रेटिंग की भी बात करेंगे, पॉइंट की भी बात करेंगे, मार्क्स की भी बात करेंगे कि आखिर दादरी विधानसभा में तेजपाल नागर साहब ने पांच साल के रिपोर्ट कार्ड में कितने नंबर पाए या कितने नंबर गंवाए। इसको लेकर हमारे साथ दर्शक ऑन the screen please.
बहुत बहुत स्वागत है साहब आपका। नाम बताइएगा अपना।
धन्यवाद। मेरा नाम धर्मेंद्र सिंह है।
ठीक है, धर्मेंद्र सिंह साहब, मेरा नाम कावेंद्र सिंह है।
जी।
बड़ा मिलता जुलता नाम है तो मिलती जुलती बातचीत करेंगे। ये बताइएगा कि दादरी विधानसभा दो हज़ार सत्रह में भी हम तो घूमने फिरने जाते थे, आना जाना अपना लगा ही रहता है, दो हज़ार बाईस में भी आते जाते हैं।
जी।
अब आप मुझे ये बताइए, क्योंकि आप वहीं के रहवासी हैं, वहीं रहते हैं, दादरी विधानसभा कैसी दिखती है आपको आज? कुछ बदलाव हुआ है? तेजपाल नागर साहब ने कुछ बदलाव कराया या फिर कुछ ऐसे ही है सब?
देखिए, हम बताना चाहेंगे कि दो हज़ार सत्रह और ये दो हज़ार बाईस जो चुनाव आया है, इसमें आप तीस या चालीस परसेंट बदलाव महसूस कर सकते हैं कि हम ये नहीं बताएंगे कि ज्यादा बदलाव, लेकिन जो तीस चालीस परसेंट जिस तरह जाम से हम पहले भी जूझ रहे थे, वो आज भी अगर आप हमारी दादरी में आएंगे तो आपको वही एक घंटा पूरा दादरी क्रॉस करने में लगेगा।
हम्म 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 तो ज्यादा लोगों ने गाड़ी ले ली क्या?
चाहे वो जाम गा, गाड़ी गाड़ी नहीं, जाम की सेम समस्या वही है।
हाँ हाँ हाँ
चौराहे पर जहां रेड बत्ती, वो आप अगर दो हज़ार सत्रह में आए होंगे तब भी आपको वहां पर रेड बत्ती नहीं लगी मिली होगी चौराहों पर, और आज भी वो सेम कंडीशन दो हज़ार बाईस के बाद सेम कंडीशन है।
हम्म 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 ठीक है। दादरी के जो दूर दराज वाले इलाके हैं वहां पर पहले बताते थे कि काफी क्राइम्स वगैरह होते थे, तो अब क्राइम रेट पर कंट्रोल है?
क्राइम क्राइम रेट पर हम बोल सकते हैं कि कंट्रोल है, लेकिन चोरी जिस तरह हम, मैं जो ग्रामीण उसकी बात करूं तो भैंस चोर अभी अभी जो है आपका बुलंदशहर के वहां पर भैंस चोरी हुई थी, हमारे इधर से तीस चालीस भैंस उधर मिली है।
हम्म हम्म अरे
तो उधर जो भैंस भैंसे चोरी होने पर कंट्रोल, और इसमें बोलेंगे कि हम हाँ फिफ्टी परसेंट कामयाबी इनको मिली है।
अच्छा, ये भैंस जो चोरी हुई थी, भैंस चोरी की रिपोर्ट लिखाई गई थी, तो भैंस ढूंढने गई थी पुलिस की नहीं गई थी?
पुलिस, मैं मैं खुद बताना चाहूंगा कि मेरी खुद एक मेरे रिश्तेदार हैं जिनके भैंस चोरी हुई थी और अभी तक नहीं मिली है, और पुलिस पुलिस को भी उन्होंने रिपोर्ट कराई है, जारचा थाना की ये घटना है, लेकिन अभी तक।
हम्म हाँ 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 क्योंकि क्योंकि धर्मेंद्र साहब, हम्म हम्म हम्म
और मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि बहुत गरीब परिवार की वो है, विधवा औरत है, उसकी भैंस चोरी हुई लेकिन अभी तक नहीं मिली है।
यूपी के इतिहास में आज तक एक ही ऐसा मामला है जो चर्चा में, हेडलाइन में, जहां भैंस चोरी भी हुई और भैंस मिली भी, और बाकायदा पूरा प्रशासन भैंस ढूंढने में लग गया। समझ गए? आजम खान साहब की जब भैंस चोरी हुई थी तो पूरे प्रशासन ने भैंस ढूंढ कर दी थी आजम खान साहब को वापस।
जी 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 जी
खैर भैंस मिल गई थी, आजकल आजम खान साहब नहीं मिल रहे हैं, हालांकि टिकट तो उनको मिल गया है।
जी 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 जी
तो ये और बताइएगा जरा कि दादरी में हम अगर देखें कि शिक्षा को लेकर क्या है।
सर, शिक्षा को लेकर आप जिस तरह आप बता रहे हैं कि आप दो हज़ार सत्रह में भी घूमे हैं और बीच में भी आप आए होंगे, लेकिन आपको सेम कंडीशन।
हम्म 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 हम्म
अब अगर हम विधायक जी की बात करें तो विधायक जी के पास में एक सबसे बड़ा बहाना मिल जाता है, दो साल से कोरोना, बच्चे घर में ही पढ़ रहे हैं, ठीक है, माँ बापों का जो जो एक मिडिल फैमिली या लोअर फैमिली से बोले कि उसमें मोबाइल और खरीदने पड़े बच्चों के लिए,
हम्म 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 मोबाइल फोन खरीद कर मोबाइल फोन खरीद कर बच्चे आजकल पढ़ कहाँ रहे हैं?
तो जहां तक वो कहेंगे
वो तो वो बना रहे हैं, छोटी छोटी वीडियो बना रहे हैं, रील बना रहे हैं।
वीडियो सर, पढ़ाई ब, बच्चे पढ़ाई से हटकर यूट्यूब और सेल ये देखने लगे कि यूट्यूबर किस तरह कमाते हैं, ब्लॉग्स तैयार करने लगे।
हाँ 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 हाँ।
पढ़ाइयों से ज्यादा ब्लॉग्स बच्चे बनाते हैं कि ब्लॉग्स बनाने में बच्चों का ध्यान है।
आधा देश तो पहाड़ियों पर, आधा आधा देश का युवा तो आजकल पहाड़ियों पर ब्लॉग बना रहा है। सहमत है कि नहीं है?
पहाड़ियों पे ब्लॉग, बिल्कुल बिल्कुल जायज बात है सर आपकी।
हम्म हम्म। तो शिक्षा को लेकर आप कहीं ना कहीं ये भी जानते हैं, कहने की कोशिश कर रहे हैं कि शिक्षा पर जो चोट लगी वो दरअसल कोरोना काल के दौरान जो ये ऑनलाइन क्लासेस वगैरह का जो कॉन्सेप्ट दिया गया, लेकिन वो इतना प्रभावी है नहीं भारत में। इस बात को तो मैं मान समझता हूं, प्रभावी नहीं है वो।
जी बिल्कुल सर, बिल्कुल।
आप कितना भी ऑनलाइन क्लासेस ऑनलाइन क्लासेस कर लीजिए, जो स्कूल है, मास्टर है, वो फीस तनख्वाह तो ले जाते हैं, लेकिन छात्र को मुझे नहीं लगता कि उस प्रकार की कोई शिक्षा मिल पाती होगी।
जी जी जी।
और ऐसे में धर्मेंद्र जी, हम जब बातचीत कर रहे हैं तो धर्मेंद्र जी आप एक चीज देखते होंगे कि जो पहले हमारी जो एजुकेशन सिस्टम था वही इतना स्किलफुल नहीं था कि आप इंटर पास करके बाहर निकले या आप तीन साल कॉलेज पास करके बाहर निकले, एम ए बी ए करके जो भी बाहर निकले, और आप सोचते हो कि जैसे आप दरवाजे से कॉलेज के अंदर से
नहीं मिल पा रही है सर।
अच्छा फोटो जैसा है।
आपने डिग्री पकड़ी और डिग्री पकड़कर आप दरवाजे के जैसे ही बाहर आए तो युवा सोचता है कि अब नौकरी की किसी दरवाजे के अंदर घुस जाए, लेकिन मिलती नहीं है क्योंकि स्किल नहीं है। और अब जब ऑनलाइन क्लासेस की बात चल रही है और ऑनलाइन क्लासेस से पढ़े हुए युवा जब सड़क पर उतरेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई नौकरी वोकरी इनको मिलेगी।
नहीं मिल रही सर। आप आप ये लगाइए कि दो दो साल से कोरोना काल ये चल रहा है सर।
हम्म हम्म हाँ
जिस बच्चे ने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट दो हज़ार अठारह में की है या नाइनटीन नाइनटीन में उसे जॉब लेनी थी, ठीक, उस उसने ट्वेंटी में सोचा कि मैं कर दूंगा, लेकिन दो साल ये आ, हमारे जो अब ये दो साल जो गए सर, उसमें अब उसके लिए कंपटीशन कितना हैवी हो गया है कि जहां पर एक जॉब है वहां पर जो है हजार लड़के खड़े हैं।
हाँ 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 हाँ। तो समस्या ये देखिए, हाँ
तो अगर पैंतालीस या पचास परसेंट वाला बच्चा हम देखें तो किस तरह जॉब हासिल करेगा, तब उसे अस्सी नब्बे परसेंट वाले बच्चों को कंपटीशन देना होगा।
देखिए देखिए धर्मेंद्र साहब, पता है क्या समस्या क्या हो गई? समस्या ये हो गई है कि युवा को जॉब तो चाहिए, नौकरी तो चाहिए, सड़क पर भी आना जानते हैं, प्रदर्शन करना भी जानते हैं, ट्विटर पर आंदोलन चलाना भी जानते हैं, जो कि ठीक भी है, ठीक है, क्योंकि सरकारों की भी कहीं ना कहीं गलती है। सरकारें नौकरियों को जिस तरीके से लटका रही हैं, अटका रही हैं, भटका रही हैं, तो गलती है।
जी
लेकिन युवाओं को भी ये चीज सोचनी चाहिए धर्मेंद्र साहब कि युवा किस तरफ जा रहे हैं। अब एक मैं गया था इधर हापुड़ की तरफ गया था धर्मेंद्र साहब, तो हापुड़ की तरफ एक कॉलेज में गया था, एक कार्यक्रम था, उस कॉलेज में कार्यक्रम अटेंड करने गया था।
जी जी जी
तो एक बिल्डिंग थी जिसमें हॉस्टल था वो, तो हॉस्टल के नीचे एक युवा थे, वो आए तो बोलने लगे कि साहब हमें तो मेरा लास्ट ईयर है, लेकिन कहीं भी सरकारी नौकरी की कोई मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कहीं मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो मैंने उनसे पूछा कि गणेश शंकर विद्यार्थी कौन थे?
तो कहने लगे क्या?
जी।
मैंने कहा गणेश शंकर विद्यार्थी कौन है? तो बोले अरे भैया ये तो नहीं पता हमको। हमने कहा जिस हॉस्टल की बिल्डिंग से आप उतर के आए हो उसके ऊपर बड़ा बड़ा लिखा है गणेश शंकर विद्यार्थी बिल्डिंग वन, मतलब नाम होते हैं ना हॉस्टल के, एक बिल्डिंग का ये नाम, दूसरी बिल्डिंग का। तो जिस बिल्डिंग में वो रह रहा है हॉस्टल में, उसका नाम ही है गणेश शंकर विद्यार्थी हॉस्टल वन, और उसको यही नहीं पता कि गणेश शंकर विद्यार्थी हैं कौन।
जी, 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 जी।
तो हमने कहा थोड़ा पढ़ लिख लिए होते। और थोड़ी देर बाद जब हम दूसरा वहीं पर बातचीत करने लगे तो एक युवा आया, वो रगड़ रहा था, क्या बोलते हैं उसको, खैनी, खैनी रगड़ रहा था।
खैनी। हम्म।
तो हमने कहा खैनी रगड़ते रगड़ते बोला कि सरकारी नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो हमने कहा तुम पहले ये बताओ कि जो तुम खैनी रगड़ रहे हो ये तंबाकू कहाँ पैदा होता है, कैसे पैदा होता है, कैसे उगाया जाता है, कौन से सीजन में उगता है, पहले ये बताओ। हमने खैनी खाओ कोई बात नहीं, लेकिन ये तो बताओ कम से कम कि कब उगा, कैसे पैदा होता है, कैसे इसकी पैदावार होती है, कैसे प्रोसेस होता है, कैसे बनती है खैनी, कम से कम इतना ही बता दो। तो यही समस्या है, मैं आप समझ नहीं रहे आप, मैं जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर आप कोर में कोई चीज नहीं जान रहे हैं, आपको नॉलेज नहीं है उस तरीके की, तो फिर आप जॉब के लिए जब करते हैं तो आपको क्यों कोई कंपनी देगी?
बिल्कुल, बिल्कुल।
अब ये बताइए, अब आप कैमरे के सामने खड़े होकर सेल्फी लेना जानते हैं, आप हाईवे पर सेल्फी लेना जानते हैं, आप बीच चौराहे पर सेल्फी लेना जानते हैं, और आप सोच रहे हैं कि आपको टाइपराइटर की जॉब मिल जाएगी कंपनी में,
क्यों कंपनी थी? बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
है नहीं? ठीक है, अब आपके हम्म
लेकिन आ, मैं मैं आपकी बात से सहमत हूँ।
हम्म
ये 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 जो आ, हमारे जो बुजुर्ग बोलते थे कि पढ़ा बहुत लेकिन गुना नहीं।
हम्म वही बात वही बात वही बात। हम्म
तो आजकल का बच्चा डिग्री लेकर तो घूम रहा है, लेकिन उसके अंदर अगर हम गुण देखें तो उस हिसाब के हमें गुण मिलते नहीं है, इसलिए वो सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं।
हम्म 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 बिल्कुल यही बात है कि आपके अंदर जब गुण होंगे तब तो आपको उस तरह की नौकरी पे रखा जाएगा। अब एक बाजू में एक और खिड़की में हमारे बुजुर्ग हैं हमारे साथ, तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। सर आपको एक छोटा सा कष्ट दूंगा।
हेलो।
हाँ बिल्कुल, हेलो, नमस, नमस्कार नमस्कार साहब।
जी।
ये कह रहा था छोटा सा कष्ट दूंगा, नाम बता दीजिएगा अपना।
नमस्कार साहब। डॉक्टर आनंद आर्या।
डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत और बड़ी खुशी हुई आप जुड़े हमारे साथ। डॉक्टर साहब आपने तो कितनी सरकारें आती जाती देख ली होंगी, कितने ही विधायक आपने आते और जाते देख लिए होंगे, कोई विधायक ऐसा लगा कि जाने नहीं देना था, इसको रोक कर यहीं रख लेना था?
जी।
कौन?
हमारे दादरी क्षेत्र से विधायक महेंद्र भाटी, जो तीन बार लगातार विधायक रहे यहाँ से, और उन्होंने इतने बच्चों को रोजगार दिया, कोई विधायक को रोजगार उनके बराबर नहीं दे पाया।
हम्म हम्म हाँ हम्म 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 हाँ ठीक है, हाँ हाँ हाँ
उन्होंने हजार बच्चे यहाँ निजी संस्थानों में उनको नौकरियां दी, उनको रोजगार दिया।
हाँ
तो ऐसा विधायक जाना नहीं चाहिए था।
अच्छा, धर्मेंद्र साहब कौन, भाटी साहब कब गए थे, कब थे विधायक जी?
मैं महेंद्र भाटी जी ये ये
भाटी साहब
हम्म
जी, हेलो।
नहीं डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आप थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए आप, मैं धर्मेंद्र साहब से बात कर रहा था।
हाँ सर।
धर्मेंद्र जी ये कह रहा था भाटी साहब कब से कब तक विधायक रहे थे?
आ, ये जो महेंद्र भाटी साहब जो है ये रहे थे आपका नाइन्टी फाइव और दो हज़ार उसमें ये थे। तो लेकिन उसके बाद में जो भी हमारी दादरी विधानसभा में जो भी हमारे विधायक ये दो बार सतवीर जी रहे, दो दो बार सतवीर जी रहे।
अच्छा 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 अच्छा, चाचा ने अब चाचा ने चाचा ने चाचा ने अपने दौर के विधायक जी का नाम बता दिया।
हमारे दौर के विधायक जी में मैं बताना चाहूंगा, दो बार ये सतवीर गुजर रहे हैं, बसपा से जो रहे दो बार रहे, लेकिन रोजगार की तब भी वही सेम कंडीशन थी।
हाँ हाँ हाँ, इन्हें तो जानता हूँ। हाँ हम्म
तब भी हमारा जो युवा था सड़क पर था, और आज की भी वही सेम कंडीशन है।
हाँ
तेजपाल गुरुजी के उसमें भी ये खुद गुरुजी हैं, मास्टर हैं, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो रोजगार युवा, अगर आप दादरी की बात कहें तो बेरोजगारी चरम सीमा पर है, युवाओं को रोजगार नहीं है।
हाँ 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 हाँ
और मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं खुद ग्रेटर नोएडा में विप्रो कंपनी है,
हाँ हाँ
आपने देखी भी होगी, ग्रेटर नोएडा विप्रो कंपनी है, मैं उसमें जिम ट्रेनर दस साल से था।
अच्छा, बॉडी बिल्डर हैं आप।
लेकिन को, को, कोरोना काल में हमारी जॉब हट गई और दो साल से अगर मुझ जैसे को ही गुरुजी जॉब नहीं दिला पा रहे या कहीं पर नहीं किसी कंपनी में एंट्री हो पा रही है, तो औरों की क्या कहूँ, जो एक्सपीरियंस वाले बंदों को ही जॉब नहीं है, तो जो हमारे नॉर्मल बंदे उनको किस तरह जॉब मिलेगी।
हाँ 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 हम्म ये समस्या है, ये समस्या है, ये समस्या है। डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने भाटी साहब का जिक्र किया, तो भाटी साहब तो उस दौर में विधायक थे जब सच में जनसेवा की बात होती थी, जनसेवा के लिए लोग सोचते थे। आज आपको लगता है कि आज के दौर में कोई जनसेवा की सोचता होगा? क्योंकि देखिए, अगर मैं अगर आपको मेरी बात खराब ना लगे तो एक बात समझिए, आज के दौर में इलेक्शन कमीशन कितनी भी बातें करता रहा हो कि चालीस लाख रुपए से ज्यादा आप खर्च नहीं कर सकते, लेकिन आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं और धर्मेंद्र साहब भी जानते हैं कि चालीस लाख क्या चालीस करोड़ भी खर्च करने पड़ेंगे तो भी करते हैं। क्योंकि आज के दौर की जो चुनाव है वो दरअसल एक बिजनेस मॉडल है कि जुआ है एक तरीके का, चालीस करोड़ मैं खर्च करूं, चालीस करोड़ वो, चालीस करोड़ वो, और जो जीत जाएगा वो चालीस के चार सौ करोड़ बनाने की क्षमता वाला व्यक्ति हो जाएगा, समझे? तो बिजनेस मॉडल है ये, तो जुआ है, जो हार गया वो रोएगा, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपकी बात से ये पूरा सहमत हूँ, क्योंकि आप टिकट उसमें देख लीजिए, किसी भी गरीब को टिकट नहीं मिलता है।
हाँ, अब तो टिकटों में भी टिक, टिकट टिकट के मामले में भी सट्टा है अब तो। कल को कल को पता लगा, हाँ हाँ, कल को एक जहां से मैं आता हूं वहां पर डॉक्टर साहब और धर्मेंद्र जी, जहां से मैं आता हूं वहां पर एक नेताजी थे हमारे, दिन रात काम करते रहे, दिन रात काम करते रहे, दिन रात काम करते रहे।
बिल्कुल, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, सट्टा सट्टा बाजार है।
बोले टिकट तो हमारा फाइनल है, फिक्स, हमारी बात हो गई ऊपर। और एक साहब थे वो चुपचाप बैठे रहे, मुस्कुराते रहे, चुपचाप मुस्कुराते रहे, चुपचाप मुस्कुराते रहे।
जी
जिस दिन टिकट बंटने का समय आया तो मुस्कुराते मुस्कुराते खुद टिकट ले आए लखनऊ से।
हम्म।
और आज भी जब उनसे पूछो कि टिकट कैसे मिली तो मुस्कुरा ही देते हैं।
ये बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और जब हम्म हाँ वही है, तो अब ये इस तरीके का जो गेम है वो होने लगा है।
सट्टे बाजारी है। अब ये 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 सट्टा।
अब आप डॉक्टर साहब, तो आप थोड़ा सा मेरी बात को बताइएगा कि मैं ठीक कह रहा हूं कि नहीं, कि पहले के दौर की जो जनसेवा थी और आज के दौर की जो जनसेवा या समाज सेवा कह लो, समाज सेवा जो है, आजकल समाज सेवी ऐसे ऐसे समाज सेवी हो गए, ऐसे ऐसे समाज सेवी हैं कि जिनके गले में इतना गहना है कि अगर उस गहने को बेच दूं तो बहुत सारे देशों की जी डी पी मैच करा देंगे, इतना गहना है उनके पास।
बिल्कुल।
मतलब मैं तो देख के मैं तो देख के चौंक जाता हूं कि आजकल वो घड़ी पहनते तो घड़ी भी सोने की है और चल रही है जनसेवा, समाज सेवा।
जी धन्यवाद, आप सही कह रहे हैं। हम्म। आजादी के बाद जब प्रथम चुनाव हुआ तो तब उम्मीदवार को बुला करके पार्टी प्रत्याशी बनाती थी।
हम्म हम्म हम्म
अब तक अब जो है टिकट खरीदा जाता है।
हाँ वही।
तो जो व्यवस्था है वो <clears throat> जन उपयोगी नहीं है, तो इसमें सुधार की आवश्यकता है।
हम्म हम्म बिल्कुल। आपने तो आपने तो वो दौर भी देखा होगा जब जे पी साहब थे, लोहिया साहब हुआ करते थे, बड़े बड़े जो नेता थे, लालू जी को आपने बनते हुए देखा होगा, मुलायम सिंह यादव जी को, ये सब सड़क से चलते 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 कहां तक पहुंचे। लेकिन आज ऐसा नहीं लगता है कि कोई आम कार्यकर्ता, अब समाजवादी पार्टी की बात कर लूं तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि कोई साइकिल से चलता हुआ कार्यकर्ता कल को टिकट का दावेदार हो सकता है या उसे टिकट मिल सकता है।
जी धन्यवाद। मैंने वो दौर भी देखा है, रामचंद्र विकल जी यहाँ पर प्रथम विधायक बने थे उन्नीस सौ बावन में, और दो हजार रुपये का मात्र चंदा हुआ था और उसमें ही वो चुनाव जीत गए थे।
हाँ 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 बिल्कुल। हम्म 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 वही।
अब आप कल्पना कीजिए कि आज के दौर में उस दौर में कितना अंतर रहा होगा।
हम्म बिल्कुल, उस दौर में अंतर रहा है, तभी तो आजकल बेरोजगार भी दिखते हैं, तभी तो आजकल ये सब ये सब सिस्टम काम कर रहा है, सब सिस्टम काम कर रहा है। आजकल हो क्या गया है ना डॉक्टर साहब, अगर आज की थोड़ी सी बताऊं, क्योंकि हम सड़क पर निकलते रहते हैं, लोगों से बातचीत करते रहते हैं, तो आजकल है क्या कि सबसे पहले तो जिसे नेता बनना है उसके पास एक स्पेसिफिक अमाउंट होना चाहिए, पैसा होना चाहिए, और गाड़ी भी बढ़िया।
जी जी
ऐसा नहीं कि अल्टो लेके घूम रहे हो और सोच रहे हो कल को विधायक बनोगे, तो कोई कार्यकर्ता थप्पड़ मार के चला जाएगा कि अल्टो लेके घूम रहे हो और विधायकी के सपने देख रहे हो, ठीक है ना, ऐसे नहीं होगा।
जी
तो हो क्या रहा है आजकल डॉक्टर साहब कि पहले तो गाड़ी बढ़िया होनी चाहिए, हाँ स्कॉर्पियो है तो उसमें भी लाइट वाइट सब दुरुस्त होनी चाहिए, ऐसी नहीं कि कोई लाइट खराब है, उल्टे हाथ वाली लाइट खराब है और बनना विधायक है, ऐसा नहीं, ठीक है ना।
बिल, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
सारी गाड़ियां बढ़िया होनी चाहिए, दुरुस्त कंडीशन में होनी चाहिए। उसके बाद क्या है कि सबसे पहले तो वो उस एरिया का, पूरी विधानसभा का जो जातीय गणित है, जो जातीय आकरण, जो पूरा सिस्टम है उसको समझिए। जो सबसे ज्यादा जात वाले हैं उनके लिए एक दो बार कभी कदार काम करा दीजिए, एक दो बार।
और कभी पूरी समस्या को जड़ से खत्म नहीं करना है। अगर जड़ से समस्या खत्म हो गई तो सिस्टम ठीक हो जाएगा, जड़ से कभी समस्या खत्म नहीं होने देते। लेकिन क्या है कि अगर मोटरसाइकिल पकड़ गई भाटी साहब की, और भाटी साहब ही विधायक भी हैं वहां पर एक, तो जो भाटी है ना वो भाटी साहब को ही फोन करेगा, हाँ विधायक जी गाड़ी पकड़ गई मेरी, और वो मोटरसाइकिल छुड़वा देंगे, बस वोट पक्का। यही तो हो रहा है। फिर रोज हम्म
बस ये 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 बात ये बात आपने ये ये जायज बात बोली है आपने।
हम्म और यही हो रहा है, और लोग समझ नहीं रहे इस चीज को।
ये
अब चार लड़के आपस में लड़ गए कॉलेज के बाहर, चार लड़के लड़ गए, चारों को पकड़ के पुलिस ने थाने में बंद कर दिया। उसमें से एक था गुजर, उसने तेजपाल नागर साहब को फोन मिला दिया, नागर साहब विधायक जी हम चार लोग पकड़ के लड़ाई झगड़े में। नागर जी ने कहा अभी रुको, दो मिनट रुको, थानेदार को फोन किया, चारों को छोड़ो। चारों बाहर आए, अरे विधायक जी अपने आदमी भैया, और चारों का वोट विधायक जी को, ठीक है ना। तो कोई सिस्टम में क्या सुधार होगा आप बताइए, कैसे सुधार हो सकता है?
ये जो मैं आपको बताऊंगा, पहले जो राजनीति थी, पहले राजनीति निस्वार्थ थी, सेवा भावना से की जाती थी और घर से समय लेना पड़ता था कि मैं आज इस रैली में जा रहा हूं तो घर वाले समय देते थे और बोलते थे कि भैया पहले अपने जानवरों का चारा डालकर जाना तब रैली में जाना, काम पहले है राजनीति बाद में है।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म हम्म
अब अब घर वाले बोलते हैं अरे थोड़ा बहुत राजनीति में है, क्योंकि चौकी थाने में तो विधायक जी ही फोन करेंगे, बाइक पकड़ी जाएगी तो विधायक जी करेंगे।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म
मानसिकता जो है, चाहे मेरे युवा साथी हो चाहे कोई भी है, मानसिकता केवल एक चौकी इंचार्ज या एस ओ तक सीमित रह जाती है कि अगर चौकी इंचार्ज ने हमें पकड़ लिया तो विधायक जी फोन कर देंगे, मेरा कार्यकर्ता है।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। और डॉक्टर साहब आप मेरी एक बात, अगर इस बात पर थोड़ा सा आप अपना प्रकाश डाल सके तो, डॉक्टर साहब हम देखते हैं कि चुनावों के वक्त आजकल हम देख रहे हैं कि प्रत्याशी हुए, नेता हुए, विधायक जी हुए, खुद मतलब सरपट सरपट दौड़े जा रहे हैं और जनसंपर्क कर रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं, हर घर में जाकर पैर छू रहे, पैर छू रहे, पैर छू रहे हैं।
जी।
और गांव क्षेत्र में चले गए तो भेड़ बकरी भैंस गाय जो भी दिख गया उसके भी पैर छुए ले रहे हैं। तो ये जनसंपर्क बाकी जब चुनाव नहीं होते तब क्यों नहीं देखने को मिलता हम लोग को? आज के दौर में कोई नेता नहीं देखते हम कि जनसंपर्क कर रहा हो, चुनाव तीन साल बाद है, जनता से मिलने चला गया ऐसे ही भूले बिसरे, चुनाव तो ढाई साल बाद है।
आज आज जी मेरा कहना यह है कि जितनी वफाई जितनी जितनी वफाई चुनाव के दौर में दिखाई जाती है, उतनी ही बेवफाई चुनाव के बाद में दिखाई जा दे, देखी जा सकती है।
हम्म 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 हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब जो आज चेहरा हमको बार बार दिख रहा है, बार बार हमारी खुशामद कर रहे हैं, पांच साल तक वो चेहरा गायब हो जाता है।
हाँ हाँ नहीं बिल्कुल ऐसे एक, हाँ बिल्कुल डॉक्टर साहब।
तो जो जनसम मेरा कहने का मतलब, अभी अभी आप कह रहे थे कि गाड़ी छुटवा दी, ये कर दिए, ये तो निजी काम है।
हम्म। हाँ हाँ हाँ
चलो, मैं ये कहना चाहता हूँ जो सार्वजनिक काम है, जो ज्वलंत समस्या है, उन पर भी गौर नहीं किया जाता।
हाँ हाँ बिल्कुल, सिस्टम ही ऐसा बना दिया गया ना।
अब मैं थोड़ा सा उदाहरण देना चाहता हूँ।
हाँ ठीक।
दादरी का बदहाल बस अड्डा, पांच साल से मैं बराबर उसको जो है लिख रहा हूँ, उसकी बदहाली दूर करने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
परिवहन मंत्री यहाँ तक कि चीफ मिनिस्टर तक को लिखा गया, कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम्म हम्म
और उसके लिए प्रस्तावित धन एक करोड़ अट्ठावन लाख मंजूर हो गया, लेकिन उसके प्रति धन आवंटन नहीं हुआ।
हम्म हम्म
तो मतलब ये तो विकास की जो क्या नाम है <clears throat> स्थिति है।
हम्म हम्म
विशेष रूप से मैं आपसे दादरी के बारे में कहना चाहता हूँ कि दादरी दादरी जो है अपने आप में जनपद में अपेक्षाकृत पिछड़ा हुआ क्षेत्र है, जिसके प्रति हम बराबर लिखते रहते हैं।
हम्म बिल्कुल। हम्म
यहाँ की सुविधाओं के लिए बस डिपो के लिए लिखा हमने, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई।
हम्म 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 बिल्कुल।
दूसरा निवेदन मेरा यह है कि ग्रेटर नोएडा में मेट्रो अपने आप में घाटे का सौदा है, और यहाँ की दादरी की जो आबादी है, लाखों की आबादी है यहाँ पर, यदि उसको लिंक कर दिया जाए तो जनहित में एक अच्छा फैसला सिद्ध होगा।
हम्म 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 हम्म
दूसरी तरफ मेट्रो का जो घाटा है उसकी भी भरपाई हो जाएगी, उसके प्रति भी हम बराबर लिखते रहे हैं,
बिल्कुल बहुत सही। जी बिल्कुल, बहुत सही बातें कही आपने, मैं वही तो बता रहा हूँ जो गंभीर चीजें हैं।
लेकिन कोई कार्रवाई उस पर भी नहीं हुई है। अब मैं वर्तमान दौर में बता वर्तमान दौर में मैं बताना चाहता हूँ, अभी प्राधिकरण और रोडवेज ने दोनों ने मिलकर के एक लोकल बस सेवा चलाई है यहाँ ग्रेटर नोएडा में।
हाँ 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 हम्म हम्म हम्म
उसके लिए सवारियां उपलब्ध नहीं है, और हम बार बार निवेदन कर रहे हैं प्राधिकरण से कि यदि आप दादरी को लिंक कर दें, लोकल सेवा में दादरी को ले लें, तो बहुत सैकड़ों लोगों को फायदा होगा और आपको इनकम हो जाएगी, लेकिन कोई गौर नहीं हो रही।
हम्म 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 नहीं वही तो, वही मैं कह रहा हूं कि सिस्टम को दरअसल इस तरीके से क्रिएट कर दिया गया है डॉक्टर साहब ना आजकल कि आप बड़े मुद्दों पर कितनी भी बात करते रहिए, आप एक वोटर हैं, आप कितनी भी बात करते रहिए, लेकिन बीस वोटर कैसे उन्हें इकट्ठे करने हैं, नए युवा जो हैं, और कैसे उनको अपने आप में मिलाना है।
जी जी
आजकल तो मैं तो पद देख देख के हैरान हूं, नगर सचिव, नगर अध्यक्ष, मंडल अध्यक्ष, मंडल ये अध्यक्ष, मंडल वो अध्यक्ष, फलाने अध्यक्ष, ये अध्यक्ष, और हर कोई अध्यक्ष है, मतलब सच में।
जी
और एक मेरे मित्र थे, वो बहुत चुनाव के वक्त बहुत मौज में रहते हैं, बहुत मौज में रहते हैं, वो हैं समाजवादी, लेकिन कल परसों फोटो डाल रहे थे फेसबुक पर, मैंने देखा उन्होंने फोटो डाला कि देखो जो बीजेपी के मौजूदा विधायक हैं वो मेरे घर पर आए और मेरे तक पैर छू लिए।
कह रहे लेकिन हम वोट समाजवादी को देंगे। मैंने कहा कि अगर गलती से ये फिर विधायक बन गए और ये पोस्ट अगर किसी ने दिखा दिया तो दोबारा घर आएंगे और यही पैर पकड़ेंगे और उल्टा लटका देंगे। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि जो पैर पकड़ रहे हैं वो ऐसा नहीं है कुछ। और आज के दौर की डॉक्टर साहब, क्योंकि आप मुझे मिल गए, मैं आपके सामने तो बहुत छोटा हूं, लेकिन आज के दौर की राजनीति को अगर हम समझते हैं तो एक चीज देखिएगा जो बड़ा कष्ट होता है इसको देखकर कि आज के दौर में कोई भी, आप तो बड़ा उन चीजों को देखे होंगे, बड़ा करीब से समझे भी होंगे, गांधी का क्या ऑरा था।
धन्यवाद।
आजकल देखते हैं जैसे ही चुनाव आता है लोग गांधी को गाली दे रहे हैं, गांधी को गाली देने लग जाते हैं, पता नहीं कहां से गांधी जी को ले आते हैं चुनावों में, गांधी जी को गाली देकर खुश है। अब मैंने ऐसे ही एक मेरे मित्र थे, वो बोले अरे गांधी जी बड़े बदतमीज आदमी थे। हमने क्यों, किसे छेड़ दिया तुम्हारे घर पे? तो बोले अरे कैसी बात कर रहे हो भाई। तो फिर हमने कहा कि गांधी जी को क्यों गाली दे रहे हो? हमने कहा गांधी जी को गाली मत दो, हमारे क्षेत्र के एक बहुत बड़े माफिया हैं, हमने कहा उन्हें गाली दो और छत पे खड़े होकर गाली दो, उन्हें जोर शोर से गाली दो। हमने कहा चार दिन के बाद हम जब तुम्हारे घर दोबारा आएंगे ना तिवारी जी, तो यहाँ घर नहीं दिखेगा, यहाँ दिखेगा टेनिस कोर्ट। चार लौंडे यहाँ टेनिस खेल रहे होंगे, चार यहाँ टेनिस खोल रहे होंगे। हम कहेंगे तिवारी जी कहाँ गए? तो बोलेंगे तिवारी जी कौन तिवारी जी यहाँ रहते थे? तो कोई तिवारी जी नहीं। हमने कहा भैया काहे उन, उनको गाली दे रहे हो जो अगर खुद भी जिंदा होते डॉक्टर साहब तो भी वो आपका कुछ ना कर पाते। तो आज के दौर की राजनीति सिर्फ प्रपंच बन के रह गई है।
जी।
इस पर अगर कविताएं लिख दी जाएं, और वो पहले आती थी ना वो चंदन नंदन, जब हम बचपन में छोटे थे तो पढ़ते थे चंदन नंदन। तो आज के दौर की राजनीति में तो व्यंग्यात्मक रूप से उन किताबों को, कविताओं को लिखा जाना चाहिए।
जी हाँ, पत्रिका आती थी।
तो फिलहाल के लिए बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके धर्मेंद्र जी, बहुत अच्छा लगा डॉक्टर साहब आपसे बात करके, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए।
जी।
तो आज दादरी विधानसभा की हम बातचीत कर रहे थे, दादरी विधानसभा का आखिर क्या लबोलुआब है उसको जानने की कोशिश कर रहे थे। डॉक्टर साहब ने बड़े अच्छे से समझाया और साथ ही साथ धर्मेंद्र जी ने भी इसको बड़ा अच्छे से समझाने की कोशिश की कि युवाओं को जो बेरोजगारी है दरअसल ऊपर ही ऊपर ही नहीं समझे, क्योंकि बेरोजगारी है किस वजह से, इसके पीछे की असली वजह क्या है, इसको समझना जरूरी है कि बुखार है तो किस वजह से है, इसको समझना जरूरी है। तो आज वही जानने की कोशिश की, दादरी विधानसभा से आपको आज रूबरू करा रहे थे, वहां जानने समझने की कोशिश कर रहे थे, निरीक्षण कर रहे थे, जनता की नब्ज टटोलने की कोशिश कर रहे थे, साथ ही साथ जान रहे थे कि जो समस्याएं हैं उनका समाधान आखिर क्या हो सकता है। कल एक बार फिर एक नई विधानसभा के साथ आपके समक्ष पेश हो जाऊंगा और उस पर भी बातचीत करेंगे, जानकारी रखेंगे। फिलहाल के लिए शुक्रिया।